क्वेश्चन है हमारा, एक वस्तु को अट्ठाईस हज़ार रुपये में बेचने पर बारह परसेंट का लाभ होता है तो क्रय मूल्य क्या होगा? तो इस तरीका के क्वेश्चन को हम रेशियो मेथड से करेंगे और जस्ट अ सेकेंड ये क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। तो हमें क्या दिया है वो पहले हम लिख लेते हैं। अट्ठाईस हज़ार रुपये में बेचने पर, जहाँ पर बेचने का शब्द लिखा हो वो क्या होता है हमारा? विक्रय मूल्य, यानी कि सेल प्राइस, राइट? विक्रय मूल्य या एसपी कितना दिया है हमें? अट्ठाईस हज़ार रुपये, राइट। अब वो कह रहा है बेचने पर इतने परसेंट का लाभ होता है तो क्रय मूल्य बताइए। हम जानते हैं एसपी हमारा कितना होता है, सीपी प्लस पी, प्रॉफिट हो रहा है तो वो जुड़ जाता है, तो एसपी कितना आ गया हमारा? एसईपी क्या होता है हमारा? हंड्रेड परसेंट होता है। ये हमेशा आप ध्यान रखिए कि सीपी cost price या क्रय मूल्य हमारा क्या होता है, हंड्रेड परसेंट प्लस प्रॉफिट कितना है, बारह परसेंट का, तो बारह परसेंट जुड़ जाएगा तो ये क्या हो जाएगा, एक सौ बारह परसेंट, राइट। तो रेशियो मेथड हमारा क्या कहता है? रेशियो मेथड कहता है कि जो दिया है, दिया क्या है हमें, अट्ठाईस हज़ार रुपये, अट्ठाईस हज़ार रुपये है क्या हमारा, एसपी है, तो जो दिया है उसे ऊपर लिखा और उससे हमें क्या करनी है, तुलना करनी है। तुलना मतलब भाग देना है। तो हमारा एसपी यानी कि विक्रय मूल्य हमारा क्या निकल के आया है, एक सौ बारह परसेंट, तो एक सौ बारह से हम डिवाइड कर देंगे। और पूछा हमसे क्या है, क्रय मूल्य पूछा है। क्रय मूल्य हमारा क्या होता है, हंड्रेड होता है, राइट, हंड्रेड परसेंट होता है। यहाँ पे एक सौ बारह परसेंट और क्रय मूल्य क्या होता है, हंड्रेड परसेंट, तो हंड्रेड परसेंट से परसेंटेज कट जाएगा। तो अब इसे हम काटेंगे, काटेंगे दो पंजे दस, दो छंग बारह, इसे काटेंगे दो एकम दो, दो चौक आठ और तीन जीरो ऐसे ही, राइट। अब काटेंगे चौदह एकम चौदह, जीरो, चौदह चौका छप्पन। अब चार से काटेंगे, चार दूनी आठ, चार पंजे बीस, तो बचा हमारे पास क्या, एक हज़ार क्रॉस पच्चीस, यानी कि जब इसको हम मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आ जाएगा, तीन जीरो हम पहले लगा लेंगे और पच्चीस एकम पच्चीस, यानी कि पच्चीस हज़ार रुपये क्या हो गया हमारा क्रय मूल्य। तो क्या किया हमने इस क्वेश्चन में, क्या दिया है हमें?